हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Bitcoin हो या cryptocurrency मार्केट हो, लगातार प्रेशर के अंदर देखने को मिल रही है। Bitcoin फिर भी तीस हज़ार डॉलर के आसपास सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन alt coins wait and watch करते हुए कहीं ना कहीं ज़्यादा प्रेशर फील कर रहे हैं। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल या सबसे जो टफ टाइम होता है किसी भी crypto यूज़र के लिए, इन्वेस्टर के लिए, ये वाला टाइम काटना होता है जहाँ नीचे गिरने का खौफ होता है और एक उम्मीद होती है कि अगर यहाँ बेच दिया तो हम एक अपॉर्चुनिटी जो दोबारे से यहाँ डाउन के बाद अप जाने की है वो मिस ना कर दें। तो ये जो मुश्किल है ये हमारे जो है दिमाग की बैंड बजा देती है। आपके साथ होता है कि नहीं, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल है, क्या हमें घबराने की ज़रूरत है और क्या ये टाइम पहली बार आया है या ये चीज़ हमने पहले भी देखी है? कुछ कुछ पैटर्न है जो हमें बताता है कि यहाँ पे एक होप तो है और एक उम्मीद आगे आने वाले टाइम के अंदर इसको पंप कर सकती है और ले जा सकती है नए ऑल टाइम हाई पे। अब वो कब होगा वो भी समझने की कोशिश करेंगे और साथ साथ बात करेंगे कुछ कॉइन्स के बारे में जिनके बारे में लगातार क्वेरी आप कर रहे हो, सोलाना को लेके, एडीए को लेके, BNB, इथीरियम, Shiba Inu और Wazirx को लेके, यहाँ से क्या लगता है उन कॉइन्स का भी। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। दोस्तों, cryptocurrency मार्केट के अंदर लगातार हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। एक तो जो है cryptocurrency मार्केट के अंदर एक दौर आता है, उसके बाद एक पीक पहुंचती है cryptocurrency मार्केट हर तीन चार साल के अंदर, और फिर जो है धीरे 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 करके एक बियरिश पैटर्न बनता है और बियरिश मोड के अंदर जाती है। अब लोगों को सबसे ज़्यादा डर यही लगता है कि हम वो दो तीन साल के जो वनवास है उसके बीच में तो नहीं फंस गए हैं या उसी के अंदर तो नहीं जा रहे हैं, खासकर जो ऑल टाइम हाई के आसपास Bitcoin और cryptocurrency मार्केट के अंदर फंसे हैं, उनके दिमाग के अंदर यही डाउट होगा। और क्या यहाँ से एक रैली आ सकती है, क्या यहाँ से ऊपर cryptocurrency मार्केट दोबारा जा सकती है, वो तो बताएंगे ही। लेकिन अभी जो रिसेंटली शॉर्ट टर्म के अंदर हम सबको पता है जो ग्लोबल सिचुएशन चल रही है उसका प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। और ओवरऑल ग्लोबल मार्केट की बात करो तो लगातार आप देखोगे उसके अंदर हमें पैनिक दिख रहा है और वही चीज़ का जो है रिफ्लेक्शन हमें cryptocurrency मार्केट पे भी देखने को मिल रहा है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात क्या है, Bitcoin सस्टेन कर रहा है तीस हज़ार डॉलर के आसपास, which is a good signal. आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ऑल्ट कॉइन्स तो है हमें टूटते दिख रहे हैं, लेकिन Bitcoin जो है यहाँ सस्टेन कर रहा है। It means यहाँ से हम एक उम्मीद कर सकते हैं कि इसने एक यहाँ पे एक सपोर्ट अच्छी बना ली है।
अगर आप पिछले एक महीने से देखोगे तो लगातार ये 27 से अट्ठाईस हज़ार डॉलर इसके लिए एक जो है सपोर्ट का यहाँ काम कर रहा है और यहाँ सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। और ये चीज़ पहली बार नहीं हो रही है। और अगर आप एक एक्यूमुलेशन जोन या एक वेक ऑफ एक्यूमुलेशन या पैटर्न की बात करें, उसके अंदर आप ऑब्जर्वेशन करते हो तो लगातार एक बॉक्स के अंदर ये ट्रेड करता है और यहाँ पे एक्यूमुलेशन चलती रहती है। और जो जितने भी ऑल्ट कॉइन्स हैं अभी जो आपको प्रेशर में दिख रहे हैं, वो सिर्फ वेट एंड वॉच की स्थिति में है कि Bitcoin का अगला मूव क्या होगा। ये ही ऑलमोस्ट सेम सिचुएशन थी पिछले साल जून मई के अंदर। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको दिखा देता हूं और यहां पे आपको आइडिया लग जाएगा। अगर आप मई जून के अंदर देखते हो, सेम ही सिचुएशन थी कि यहां पे Bitcoin नीचे के लो को टेस्ट करता था और फिर पंप कर जाता था। और ये जो रेंज थी ये थी तीस से चालीस हज़ार डॉलर की, और वही सिचुएशन आज की डेट में भी हमारे साथ cryptocurrency मार्केट के अंदर है। और वही कुछ कुछ पैटर्न है जो यहाँ पे अभी बनता दिख रहा है। और उसके बाद में जब इसने ब्रेक किया तो हमने इसको ऑल टाइम हाई तक देखा। आप कुछ का कुछ आइडिया लगा सकते हो। तो ये एक्यूमुलेशन पहली बार नहीं हो रही है और ये एक्यूमुलेशन आखिरी बार भी नहीं हो रही है। तो यहाँ पे फिलहाल अगर मैं नोटिस करता हूँ तो हमें अगर वर्स से वर्स सिचुएशन होती है तो हो सकता है ये अपना पच्चीस हज़ार डॉलर को टेस्ट करे, लेकिन हमें नहीं लगता कि इससे नीचे ये फिलहाल एक बड़े पंप से पहले जाने वाला है। अब यहाँ पर अगर इमीडिएटली बात करते हैं तो अट्ठाईस से उनतीस हज़ार डॉलर का जोन एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन निकल के आ रहा है। अगर हम चाहते हैं कि एक रैली देखना तो इसको इसके ऊपर तीस हज़ार डॉलर के ऊपर कम से कम वीकली कैंडल के अंदर क्लोज करना पड़ेगा। और उसके बाद अभी जो अगला टारगेट है इसका चौंतीस हज़ार डॉलर है। और दूसरा जो जोन है जो कि आता है सैंतीस हज़ार पाँच सौ डॉलर से लेके लगभग अड़तीस हज़ार पाँच सौ डॉलर, उसके बीच में इसका टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस महीने में जा सकता है। जुलाई के अंदर हमें जो है ज़्यादातर cryptocurrency मार्केट ग्रीन देखने को मिलती है। मई और जून के अंदर एक प्रेशर हमेशा लगातार अगर पीछे हिस्ट्री को देखते हैं तो देखने को मिलता है और वही चीज़ यहाँ पे अभी रिफ्लेक्ट कर रही है। तो अगर आपके पास में अपॉर्चुनिटी है या आप पेशेंस दिखा सकते हो तो यहाँ से अगर गिरेगा तो 10-20% की और करेक्शन हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ से पंप करा तो, और जुलाई में आप जहाँ इतना देर वेट कर लिया तो दो महीने और सही, जुलाई के अंदर आप उम्मीद कर सकते हो कि यहाँ से ये चालीस हज़ार डॉलर से ऊपर जाके पचास हज़ार डॉलर तक भी जा सकता है। इसके अंदर इतना पोटेंशियल है। Bitcoin की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों एक और फैक्टर है जो cryptocurrency मार्केट पे प्रेशर डाल रहा है, वो है Bitcoin की डोमिनेंस। सारी cryptocurrency मार्केट एक तरफ, Bitcoin इस टाइम पे एक तरफ होता दिख रहा है। 47% पे Bitcoin की डोमिनेंस चल गई है अगर टोटल मार्केट कैप की बात करते हैं। पिछले साल अक्टूबर के अंदर ऐसी थी। अब यहां पर इसका इंपैक्ट भी हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर Bitcoin की बात करते हैं वो तीस हज़ार डॉलर के ऊपर सस्टेन कर रहा है। ऐसा नहीं है Bitcoin की जो है प्राइस बढ़ रहा है इसलिए हमें cryptocurrency मार्केट के अंदर प्रेशर दिख रहा है और Bitcoin की डोमिनेंस बढ़ रही है। तो ये भी एक इशारा कर रहे हैं कि Bitcoin के अगले मूव के लिए वेट एंड वॉच की सिचुएशन ऑल्ट कॉइन्स के अंदर हमें देखने को मिल रही है।
अगर Bitcoin पैंतीस हज़ार डॉलर, चौंतीस हज़ार डॉलर जो हम टारगेट है वहाँ जाता है या तीस हज़ार डॉलर के ऊपर ये सस्टेन कर पाता है तो शायद यहाँ पे सिचुएशन सुधर सकती है और इसकी डोमिनेंस थोड़ी डिक्रीज होती दिख सकती है। और वो डिक्रीज होगी यानी कि हमें ऑल्ट कॉइन्स के अंदर दोबारे से सेंटिमेंट्स आते दिख सकते हैं। और जैसे ही ये ग्लोबल सिचुएशन सुधरेगी आपको एक पंप यहाँ देखने को मिलेगा। और ये चीज़ आपके साथ में नई नहीं है, ये चीज़ मैंने आपको बता दिया, पहले भी हमने cryptocurrency मार्केट के अंदर देखी है। ठीक है, ये तो थी Bitcoin को लेके बात। लेकिन अगर हम बात करते हैं ऑल्ट कॉइन्स के अंदर, ज़्यादातर लोग ऑल्ट कॉइन्स के अंदर फंसे हुए हैं। Bitcoin के अंदर ज़्यादातर लोग ट्रेड नहीं करते क्योंकि ऑल्ट कॉइन्स को उनको लगता है, और ये सबके साथ ही होता है, सौ में से 99% लोग यही गलती करते हैं, उनको लगता है कि वो ज़्यादा अच्छा रिटर्न दे सकते हैं, Bitcoin की तो कहानी निकल गई। लेकिन Bitcoin के अंदर अच्छी बात क्या होती है, वो ज़्यादा रिटर्न तो नहीं देगा शायद दूसरे ऑल्ट कॉइन से कंपेयर करो, लेकिन वो उतना ज़्यादा टूटेगा भी नहीं जितना ऑल्ट कॉइन्स टूट सकते हैं। अब यहाँ पे जो ऑल्ट कॉइन्स हैं उनके बारे में लोग लगातार हमसे क्वेरी कर रहे हैं और सबसे जो आजकल इशू आ रहा है लूना के बाद में वो आ रहा है जो है सोलाना को लेके। पहले लूना ने लगाया चूना, अब क्या सोलाना हमें नहीं रुलाना, ये वाली बात तो नहीं हो जाएगी। जब दोस्तों अगर हमारी पुरानी video देखिए, हम लगातार सोलाना के लिए बोल रहे हैं, यहाँ पे एक वार्निंग सिग्नल मिल रहा है क्योंकि ब्लॉकचेन के अंदर जब इशू आता है, यानी कि आपकी अगर हार्ट के पंप करना बंद कर दे या सही से काम ना करे तो गड़बड़ दिखती है। तो अगर हम देख रहे हैं कि यहाँ पे अगर ये करेक्शन आती है और जिसके अंदर हमें उम्मीद है आनी चाहिए, तो ये 30 से 25 डॉलर के बीच में हम यहाँ पे इसको एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये आ सकता है इसके अंदर। लेकिन अगर ये हम चाहते हैं कि इसके अंदर रिवर्सल देखे तो हम वेट कर रहे हैं कि ये जो 40 डॉलर से ऊपर ये क्लोज करे, खासकर वीकली कैंडल में, या एग्जैक्टली बताऊं तो 48 डॉलर से ऊपर ये क्लोज करता है तो भी हम सोचेंगे कि शायद इसके अंदर एक रिवर्सल हमें देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए हम सजेस्ट करेंगे अगर सोलाना होल्ड कर रहे हो तो करते रहो, लेकिन अगर नई एंट्री देख रहे हो तो भैया इस चीज़ से आपको बचना चाहिए। दोस्तों एडीए के लिए अभी मेन नेट की बात हो रही है, कुछ अपग्रेड हैं जिसकी वजह से हमने एक स्पाइक देखा। अब बहुत सारे लोगों ने बोला सर एडीए के अंदर एंट्री ले लें। जब भी 20-25% का स्पाइक दिखता है, खासकर टॉप 20 कॉइन्स के अंदर, ये सबक सीख लीजिए, एक करेक्शन ड्यू हो जाती है और वही चीज़ देख रही है। 0.69 डॉलर के आसपास जाके दोबारे से आ गया ना 0.56। अगर आपको लेना है यहाँ पे 0.5 डॉलर के आसपास, 52 डॉलर के आसपास इस टाइम पे इसको सपोर्ट है। अब यहाँ पे एंट्री मिले तो मिस मत कीजिएगा। एक अच्छी बात क्या है कि ये 9 दिन का और जो आपका 21 दिन का मूविंग एवरेज है वो इस फिलहाल इसके लिए एक सपोर्ट बन के आ रहा है और यहाँ सस्टेन कर रहा है। और यहाँ इसका टारगेट ले सकते हो 0.68 डॉलर से लेके दूसरा टारगेट हो सकता है 0.84, और यहाँ पे हम एक डॉलर भी इसको आने वाले टाइम के अंदर देख सकते हैं, इसके अंदर पोटेंशियल है।
Doge coin के अंदर भी जैसे कि हमने शेयर किया था एक पंप देखने को मिला, लेकिन उसके बाद अभी फ़िलहाल यहाँ पे वही cryptocurrency मार्केट के अंदर प्रेशर है, तो ये भी फील यहाँ पे कर रहा है। अगर zero point eight zero eight dollar के आसपास मिलता है, यानी कह लो 8 सेंट पे आपको मिलता है, तो आप इसके अंदर एंट्री ले सकते हो। इसके अंदर भी पोटेंशियल है कि आने वाले टाइम के अंदर ये अगर इलॉन मस्क की मेहरबानी रही तो ये आपको 100% का रिटर्न भी एक दो महीने के अंदर देके जा सकता है। बहुत सारे लोग हमसे इथीरियम के बारे में पूछ रहे हैं। साढ़े सत्रह सौ डॉलर पे फिलहाल इसको एक सपोर्ट मिल रही है और यहाँ पे ये सस्टेन कर रहा है, अच्छी बात है। अगर हम चाहते हैं कि एक रिवर्सल देखना तो फिलहाल साढ़े अट्ठारह सौ डॉलर के आसपास इसको एक रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाता है तो अगला जो इसका टारगेट हो सकता है वो तेईस सौ से चौबीस सौ डॉलर तक ये जा सकता है। अगर आप लंबे समय के लिए देख रहे हो Bitcoin के बाद अगर कोई सेफ investment हो सकती है तो एक इथीरियम आपका जो है पोर्टफोलियो में आप रख सकते हो और आने वाले टाइम के अंदर आप उम्मीद कर सकते हो ये आपको तीन हज़ार बत्तीस सौ डॉलर भी देके जा सकता है आने वाले दो तीन महीने के अंदर। और हाँ, अगर आप देख रहे हो लंबे समय के लिए तो ये अपने ऑल टाइम हाई को भी तोड़ता यहाँ पे इन फ्यूचर आपको दिखेगा। अब बहुत सारे लोग Shiba Inu को लेके भी हमसे लगातार पूछ रहे हैं। अभी जो है zero point double zero double zero thousand के आसपास इसके अंदर आप एंट्री ले सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा रिस्क हमेशा cryptocurrency मार्केट के अंदर खासकर ऐसे कॉइन्स के अंदर रहता है। तो आप इसको अगर होल्ड कर सकते हो तो ही आप लीजिएगा, जितना आप रिस्क ले सकते हो उतना ही लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर पोटेंशियल है कि जब ये यहाँ से यहाँ आ सकता है तो आने वाले टाइम के अंदर यहाँ से जहाँ से चला था तो वहाँ पे भी जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप इसके अंदर एंट्री के लिए देख रहे हो तो यहाँ पे मिल सकती है, 20-25% का पोटेंशियल है। लेकिन अगर यहाँ से मार्केट सुधरती है, Bitcoin चौंतीस पैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास आता है और वहाँ होल्ड करता है, तो एक स्पाइक इसके अंदर भी देखने को मिल सकता है जो आपको 25 से 100% तक का रिटर्न कुछ भी देके जा सकता है। दोस्तों बहुत सारे लोग हमसे BNB के बारे में पूछ रहे हैं। अगर BNB आपको मिले तो लगभग 280 या 285 डॉलर के आसपास अगर आए तो यहाँ आप ले सकते हो और इसके अंदर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 330 डॉलर से लेके 400 डॉलर आने वाले टाइम के अंदर। दोस्तों बहुत सारे लोग हमसे Wazirx के बारे में पूछ रहे हैं। हम सबको पता है एक्सचेंज ड्रिवन ये कॉइन है। अब यहाँ पे cryptocurrency की सिचुएशन इंडिया में आपको पता ही है क्या है, तो उसी का इंपैक्ट हमें हमें देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ पे चीज़ें सुधरती हैं आने वाले टाइम के अंदर, एक तो cryptocurrency मार्केट का प्रेशर, ऊपर से इंडिया के अंदर रेगुलेशंस आएंगे नहीं आएंगे, बहुत सारी चीज़ें कन्फ्यूजन अभी भी है टैक्सेशन को लेके, और यहाँ पे वॉल्यूम भी कम हुआ है और उसका इंपैक्ट भी हमें यहाँ देखने को मिल रहा है। अगर आप होल्ड कर रहे हो तो यहाँ पे एक उम्मीद कर सकते हो ज़ीरो पॉइंट फोर डॉलर तक आने वाले टाइम के अंदर ये जा सकता है। लेकिन यहाँ पर इसके अंदर जब तक इंडिया के अंदर सिचुएशन नहीं सुधरेगी तो आप Wazirx से ज़्यादा एक्सपेक्ट यहाँ पे मत कीजिएगा। लेकिन हाँ, रेगुलर इंटरवल पे, क्योंकि हमें पता है Binance बैक्ड है, तो एक रैली देखने को मिल सकती है। और अभी फिलहाल देखते हो तो 0.2 डॉलर से लेकर 0.25 डॉलर इसके लिए एक एक्यूमुलेशन बनी हुई है और एक स्पाइक यहाँ पे भी आपको अगर मार्केट सुधरती है तो देखने को मिल सकता है। लेकिन इससे ज़्यादा आप एक्सपेक्ट आप शॉर्ट टर्म के अंदर मत कीजिएगा जब तक इंडिया में सिचुएशन यहाँ पे नहीं सुधरती है। दोस्तों और कोई कॉइन है जो आप चाहते हो हम कवर करें तो हमसे ज़रूर पूछिएगा कमेंट के अंदर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक भी ज़रूर कर दिया होगा अभी तक। तो दोस्तों Telegram और Twitter को भी फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपडेट होती है जो हम वहाँ करते हैं, कई बार यहाँ मिस हो जाती है, उसका भी आप फायदा उठा पाओगे। ध्यान रखिएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे आप बच पाओगे। तो दोस्तों अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।